मेरे एक सब्सक्राइबर है और आपने कमिल बॉक्स में पूछा कि इस तरह के सेंडेस को कैसे ट्रांसलेट करें जहां कहते हैं जिन होने या जिसने जैसे जिन होने आपको बुलाया है वो अंदर हैं जिसने चूरी किया है उसे सजा मिलेगा जिसने आपको धोका दिया है वो नर्क में जाएगा या जिन्हों ने आपकी मदद किया है वे अच्छे इंसान थे जो खेल रहे हैं वो मेरे भाई हैं जो आ रहे हैं वे मेरे दोस्त हैं तो are you friends देखें कि इस तरह के sentences जहां आप कहते हैं जिन्हों ने जिसने या जो कैसे बूलना है इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप अपने पहले sentence को one who से translate करेंगे यानि सबसे पहले आप लिखेंगे one who उसके बाद tense के according आप helping verb या verb लिखेंगे और दूसरे sentence के सुरुआत आप किसी verb से करेंगे यानि दूसरे sentence के सुरु में आए यह वह यह वे कि English नहीं लिखना है यानि उसे छोड़ देना है और यहां मैं आपको एक बात बता दू कि one who के जगा पर आप दो जो का भी यूज कर सकते हैं अगर आपके subject एक से ज़ादा हो तो यानि plural में हो तो कहने का बताब friends की one who similar subject के साथ लिखना है और दो जो plural subject के साथ लिखना है कैसे लिखना है आईए इन सभी बातों को एक्जामपन में बेहतर तरीके से समझे जिन्हों ने आपको बुलाया है वो अंदर हैं तो sentence के लिए आप कहेंगे one who has called you is inside तो friends आपने देखा कि इस sentence के दो पार्ट हैं पहला जिन्हों ने आपको बुलाया है और दूसरा पार्ट वे अंदर हैं तो मैंने पहले पार्ट को translate करने के लिए लिखा one who उसके बाद helping verb के साथ verb लिखा यानि tense के according उसको translate किया और दूसरे पार्ट को translate करने के लिए वे का English गाइब कर दिया फिर अपने sentence के सुरुआत एक verb से किया यानि मैंने का is inside तो इस तरह के sentences को translate करने के लिए आप यही करेंगे यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बता दूँगी कई बार one who के जगा पर दो जू लिखा जाता है और ऐसा तब किया जाता है जब आपका subject plural हों यानि एक से ज़्यादा हों जैसे अगर आपको कहना हो कि जो लोग आपको बुलाएं हैं वे अंदर हैं तो sentence के लिए आप कहेंगे यानि जो लोग आपको बुलाएं हैं वे सभी अंदर हैं आये friends कुछ और examples देखते हैं जिन्होंने आपको English सिखाया है वे आज आ रहे हैं तो sentence के लिए आप कहेंगे यानि जिन्होंने आपको English सिखाया है वे आज आ रहे हैं तो फ्रेंस आपने देखा कि मैंने पहले sentence के सुरुआत one who से किया और दूसरे sentence के सुरुआत मैंने एक verb से किया और दूसरे sentence में आये way की English गायब कर दिया जिसने मेरी मदद किया हुआ एक नेक इंसान था तो इस sentence के लिए आप कहेंगे one who helped me was a gentleman यानि जिसने मेरी मदद किया वह एक नेक इंसान था अगर मुझे कहना हो कि जिन लोगों ने मेरी मदद किया वे नेक इंसान थे तो इस sentence के लिए आप कहेंगे those who helped me were gentleman यानि यहां मेरा subject plural है इसलिए मैंने बोला those who जो लोग मुझको धोका दिये वे नर्क में गए तो sentence के लिए आप कहेंगे those who cheated me went to hell यानि जो लोग मुझको धोका दिये वे नर्क में गए जो आ रहा है वह मेरा दोस्त है one who is coming is my friend जो खेल रहा है वह मेरा भाई है one who is playing is my brother जो खेल रहे हैं वे मेरे भाई हैं तो sentence के लिए आप कहेंगे those who are playing are my brothers तो friends उम्मीद करता हूँ कि यह topic आपको शांदार तरीके से समझ में आया कि इस तरह के sentences जहां कहते हैं जिन होने या जिसने को बोलने के लिए आप इस structure का use करेंगे तो friends अगर वाग कई आपने इस concept को समझा तो कि आज topic पर दो sentences comment box में लिखेंगे सिब दो sentences comment box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताओंगा कि आपने सई सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे interesting lesson के साथ तब तक के लिए बाई